अलो दोस्तों एलकम फ्री साथ करता हूँ दोस्तों आज मैं एक लैप्टॉप की बैटरी सेल्स रिप्यार किया मतलब इसको चेंज किया उसके बाद देखा कि यह चीज ऑन नहीं हो रहा है तो थोड़ा से मैं इंटरनेट पर साथ किया और कुछ ग्यान मुझे मिला है तो मैं कि इसको जब कनेक्ट करेंगे तो चीप जब ओन होगा यह ओन होकी देखेगा कि सारे सेल जैसा कनेक्ट होनाता है वैसा ह irrelevant अगर आप इस ground line को पहले connect कर देते हैं और बाद में कोई दूसरा line connect करते हैं तो IC को पता चल जाता है कि यह line बाद में connect हुआ है मतलब cell के unbalance मिल जाता है इस IC को तो ground line last में connect करने से cell सब balanced जाएगी मतलब एक-एक cell को अगर आप लगाते है तो इसमें IC की दिक्कत आती है लेकिन इस बजा से अगर आप ground को लाश्ट में लगाते है मतलब जो सब से माइनस बली line है तो यह chip on होके ही पहले देखेगा कि सब cell आपका सही सही connected है तो यह इसका operation स्टार्ट करेगी अब इस जगा पर देखिए इस side में जो है ground की connection है यहापर देख सकते ही जो ground की line है यह यहापर connected है और जो है यह दोनों positive कर लाश्ट की दोनी तो यह माइनस की terminal जो है यह इस point तक पूरा continue रहता है तो हम इस point में माइनस के देने से हर जागा का voltage को चिप कर पाएंगे तो इ इस जगा पर नहीं आ रहा है जहाँ पर इसका output है ओके कोई कोई बोलता है कि इसका जो positive line है इसको इस पीन के साथ short कर देरे से यह jump start हो जाती है मतलब यह चीज जो है on हो जाती है तो इसको भी ट्राइब करके देख लेते है ओके आप चेक करते है वोल्टेज आ रहा है की न आए देखते है अलाकि मैंने इसका फॉल्ट पहले ही पता कर लिया आपको दिखाने के लिए यह बुल रहा था तो इस जगा पे देखिए जहाँ पर आपका positive line हो रहा है उस जगा पर पहले ही आपका जो फ्यूज एक मिलेगा तो यह component है फ्यूज और यह दोनों component है इस छोटा वाला है और दो एक transistor है तो यह लोजिक बगार कंट्रोल करने के लिए और यह थर्मिस्टर है यह इसका heat को measure करता है और आगर हाई ही हीट हो जाता है तो इसको काट कर देता है और लेप्टॉप को signal भाजता है कि हीट हो चुका है तो यहाँ पर देखिए यह जो इसके ऊपर जो लिखा रहेगा वह 12 A H 4 इस तरह का एक लिखा रहेगा और उसके निचे लिखा रहेगा ACSF यह जो है ऐसा फ्यूज है इसको blow करने के लिए high current की ज़रूरत नहीं है इस IC में आगर कोई fault detect किया तब इसका जो output को हो रहता है तो इसको खोलना बहुत ही जी है आपको एक चाकू लेकर थोड़ा सा प्राई कर देना है जो उससे पहले आपको दिखायता हूं कि इसका जो फ्यूज की कनेक्शन यह कॉंटिन्यू है कि नहीं तो यह रहा हूँ है तो यह रहा मेरा मिटर तो यह देखिए इस कन हीटर का कनेक्शन तो इसमें देखिए कोई कॉंटिन्यूटी नहीं बता रहा है तो इसका मतलब कि यह फ्यूज उड़ा हुआ है और हीटर का कनेक्शन को देखेंगे तो आपको कॉंटिन्यूटी मिलेगा हीटर में थोड़ा सा कम रेजिस्टेंस मिलता है मतलब 10-15 अहम के देखते हैं इसके अंदर राकिया तो यह देखिए खुल गया मैंने पहले से खुल के रखा था इसलिए यह इजीली निकल गया तो आप थोड़ा सा ज़्यादा प्राइ करना तो निकल जागी यह गुलू देखके चिपका हुआ रहता है तो यह पर देखिए यह जो चीज मिल से उसके साथ और कनेक्टेड नहीं है तो यह एक इंटेलिजन्ट चीज है साइन्टिस ने बनाया इस फ्यूज को तो यह सोल्डरिंग जो है मेल्ट हो जाता है उसके बाद यह फ्यूज ऊड़ जाता है तो भाई इसको आप खारिज सकते है अली एक्सप्रेस में मिलता है ल बस थोड़ा सा इसको कनेक्ट कर देंगे उपर और नीचे तो भाई मैंने इसको रिपैर कर दिया आप हम देखेंगे वोल्टेज इसमें आ रहा है कि नहीं तो इसको फोल्टेज मोड में देते है और यह देखिए 14.2 वोल्ट आ गया तो यही था इसका प्रोब्लेम और भा लेड़ी देखें तो यह पता जल रहा है कि नहीं यह देख के हमको पता चलेगा कि यह चीज एक्चुएली रिपैर हुआ की नहीं तो इसको लगाया माइनस में और प्लास में इसको देंगे तो यह देखिए लीडी ग्लो होने लगा तो अगर माइनस को यहाँ पर ना लग कर रहे हैं इसको तो इस चीज को आप ऐसा मत कीजिए यह मेरा रिकमेंडेशन है क्योंकि इसमें मैं गैरंटी नहीं दे सकता हो कि इसको यह उड़ा पाएगा और यह सायद आपको लेप्टोब को खराब कर दे कई कोंडिशन में अगर फॉन्ट लोजिक होता है तो इस अगर यह वीडियो सब्सक्राइब आपको पूचना है जानना है तो कमेंड़ ब कर दो थानकी पेडियो